जी अस्सलाम वालेकुम। कल वाला ज़रा निकालें, उसकी रिवीजन करते हैं। जब partly in kind partly in cash पैसे आ रहे हों तो फिर open market price of supply लेनी है, और जब बायर और सेलर आपस में जानने वाले हों तो फिर भी ओपन मार्केट प्राइस लेनी है, और अगर सेल जनरल पब्लिक को इंस्टॉलमेंट किस्तों पे हो रही हो तो भी ओपन मार्केट प्राइस लेनी है, इंटरेस्ट निकाल के। इंटरेस्ट पड़ा होगा उसमें, याद है कल एक लाख दस हज़ार था, लेकिन आपने एक लाख को वीओएस लेना है। अगर डिस्काउंट दिया जा रहा हो तो डिस्काउंटेड प्राइस लेनी है। अम, अगले इंपोर्ट हो रही हो तो इंपोर्ट के केस में कस्टम ड्यूटी एक्साइज ड्यूटी डाल के प्राइस लेनी है। <coughs> अच्छा, ये जो सिनेरियो था ना, अ, एट वाला, इसमें वीओएस निकालते हुए लेदर शीट्स एग्जेम्प्ट थी और लेदर बैग्स टैक्सेबल थे। तो इसमें फर्ज करें छह हजार रुपए की लेदर शीट्स थी, इंजमाम ने दो हजार रुपए का इस पे टेलर वाला काम करके दिया, लेकिन वीओएस दो हजार नहीं होगी, वीओएस यहाँ क्या होगी आठ हजार, open market price of bags. ये शायद आपने देखा हो, लिखा भी होगा कल का, ये open market price of bags होगी क्योंकि इसमें लेदर शीट्स एग्जेम्प्ट थी। लेकिन वो जो इससे पहले वाली बात थी ना, जिसमें लिखा हुआ था वैल्यू एडिशन पे, यानी दर्जी वाले काम पे सिर्फ टैक्स लगेगा वैल्यू एडिशन पे, तो उसमें आपको याद होगा, उसमें फिर लिख लें आके चीजें भी टैक्सेबल है, रॉ मटेरियल भी, और जो फिनिश गुड्स हैं वो भी टैक्सेबल है। ये बनता है पेज नंबर थर्टी नाइन, थर्टी नाइन, जहां होंडा एटलस कार ने इमरान खान को टायर का मटेरियल दिया था कि टायर बना के दे दो, तो वहां टायर का मटेरियल यानी रबड़ वो भी टैक्सेबल था और टायर भी टैक्सेबल था। तो ऐसी सूरत के अंदर हमने क्या किया था, हमने कहा था कि इमरान खान वीओएस में सिर्फ सर्विस चार्जेस डालेगा, मिसाल के तौर पे दो हजार रुपए। तो लिख लें इधर इधर ये भी टैक्सेबल है रॉ मटेरियल और टायर भी टैक्सेबल है। ओके, वीओएस होंगे, आगे लिखें सर्विस चार्जेस दो हजार रुपए, लिख लिया करें, कुछ नहीं होता आप लोग मेरे पर। जी जी आया नू बैठे नू। और आगे भाई ये जो आखिरी पॉइंट है ना, वो तो थर्ड शेड्यूल वाली चीजों के लिए था। थर्ड शेड्यूल में जो टिश्यू पेपर के डब्बे पे लिखा होगा वो रिटेल प्राइस होगी, उसमें डालेंगे रिटेल टैक्स, और जो फाइनल फिगर आएगी वो हम दुकानदार को पे करेंगे। तो थर्ड शेड्यूल में वीओएस क्या होगी, रिटेल प्राइस, यानी कि टिश्यू के डब्बे के ऊपर सौ लिखा हुआ है और सत्रह लिखा हुआ है, एक सौ सत्रह, तो ये सौ होगा रिटेल प्राइस भी, और इसको वीओएस भी कह सकते हैं, और सत्रह को रिटेल टैक्स भी कह सकते हैं और सेल्स टैक्स भी कह सकते हैं। क्लियर? ये टिश्यू के डब्बे की बात हो रही थी। और अगली बात हमने ये पढ़ी थी कि हो सकता है बोर्ड फिक्स कर दे किसी चीज की वैल्यू बत्तीस, तो फिर वो बत्तीस यानी कि तीस लाख वाली गाड़ी है, बोर्ड फिक्स कर दे, तुमने बत्तीस पे ही बेचनी है। अब ये तीस पे बेचता भी रही, इसे टैक्स बत्तीस पे ही देना पड़ेगा। लेकिन अगर ये बोर्ड की फिक्स की गई वैल्यू से भी ऊपर बेच दे, मिसाल के तौर पे बोर्ड ने बत्तीस फिक्स किया, ये तैंतीस पे बेच दे, तो फिर सेल किस पे रिकॉर्ड होगी, तैंतीस पे।
अच्छा जी, इन दोनों लोगों से हमने क्यों नहीं फर्दर टैक्स लिया था? कॉटेज इंडस्ट्री और एंड कंज्यूमर से, क्योंकि they are not liable to be registered. इनको एंड कंज्यूमर क्यों कहा था? डॉलेंस वालों ने क्या करना है, डॉलेंस वालों ने तार जो है वो लगा के डॉलेंस के एसी बेचना है, इन्होंने टेप रिकॉर्डर में तार लगा के टेप रिकॉर्डर बेचना है, इन्होंने बल्ब में तार लगा के बल्ब बेचना है, इन्होंने तार इस्तेमाल करनी है और ख़राब होने पे फेंक देनी है, इन्होंने बेचनी नहीं है, कंज्यूम करनी है, बेचनी नहीं है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? एंड कंज्यूमर। अच्छा जी, special rate of tax, federal government में प्रेस्क्राइब एनी हायर और लोअर रेट। हायर रेट मिसाल के तौर पे 21%, वैसे आजकल क्या रेट है? 17%, और लोअर रेट मिसाल के तौर पे 15% of a tax for any class of taxable goods. तो स्पेशल नॉर्मल रेट क्या है वैसे? स्पेशल रेट हायर भी हो सकता है और, लेकिन आजकल नॉर्मल रेट ही चल रहा है। कितने परसेंट? 17%। अच्छा जी, मुझे ये बताएं कि होंडा ने इंजन इंपोर्ट किया, कल आपसे बात हुई थी, होंडा ने इंजन इंपोर्ट किया, होंडा ने टायर परचेज किए, होंडा ने कार सेल की। मुझे बता दें गवर्नमेंट के ख़जाने में टैक्स जमा करवाने होंडा वाले कब कब जाएंगे? इंपोर्ट की स्टेज पे और परचेज की स्टेज पे होंडा वाले हुकूमत के ख़जाने में टैक्स जमा करवाने नहीं जाएंगे। जब इंजन इंपोर्ट हो रहा होगा ना, तो इंपोर्ट की स्टेज पे कस्टम ड्यूटी के साथ हम सेल्स टैक्स भी जमा करवा देंगे, तो ये हम हुकूमत के ख़जाने में जमा करवाएंगे। फिर जब टायर खरीदेंगे तो 1,17,000 हम जनरल टायर वाले को देंगे, जनरल टायर वाला हुकूमत के ख़जाने में जाएगा या हम जाएंगे? और जब गाड़ी बेच देंगे 30 लाख वाली 35 लाख 10 हज़ार की, तो 5 लाख 10 हज़ार हमारी जेब में आएगा, उसमें से जो टैक्स ऑलरेडी पेड है वो माइनस करके बाकी टैक्स हम खुद जमा कराने जाएंगे हुकूमत के ख़जाने में। तो याद रखिएगा हुकूमत के ख़जाने में हम जो है वो दो दफ़ा जाते हैं, नंबर वन एक at the time of import and दूसरे at the time of sale. We do not go to government ख़जाना at the time of purchase, बल्कि हम जनरल टायर को 1,17,000 जमा करा देते हैं, वो 17,000 फिर हुकूमत के ख़जाने में जमा करवाते हैं। अच्छा जी, लाइबल कितनी दफ़ा होंगे हम? Liable to pay sales tax सिर्फ दो दफ़ा, इन केस ऑफ सेल, जब हम सेल करेंगे कार या जब हम इंपोर्ट करेंगे engine. Following persons are liable to pay the sales tax. The person making the sale, Honda. The person importing the engine, Honda. तो होंडा दो दफा अपने आप को लाइबल फील करेगा हुकूमत के खजाने में जाने का। फेडरल बोर्ड अगर चाहे तो with the approval of federal minister in charge may specify goods where person receiving supplies tax is liable to pay tax. Person receiving supply कौन होता है? बायर। फेडरल गवर्नमेंट अगर कह दे तो हो सकता है बायर को टैक्स जमा करवाना पड़े। मिसाल के तौर पे फेडरल गवर्नमेंट वाले सरासिफ से पूछें, भाई आप कहाँ जा रहे हो? जी मैं होंडा से गाड़ी लेने जा रहा हूँ। भाई ये बड़े गड़बड़ लोग हैं, इनसे गाड़ी ना लेना, ये लोग आपसे 35 लाख 10 हज़ार लेंगे, 5 लाख 10 हज़ार जेब में डालेंगे और हमें भी नहीं देंगे। तो आप ऐसा करो, आप 30 लाख इनको दे दो, 5 लाख 10 हज़ार हुकूमत को बराह रास्त दे दो।
आप बोलें, क्या एक एक्सेप्शन सी लॉ मेकर ने डिस्कस कर दी यहाँ पे? न्यूमेरिकली तो ये बात नहीं आएगी, आपको एक्सेप्शन से डिस्कस कर दी। असूली तौर पे ज़िम्मेदारी किसकी है टैक्स जमा करवाने की? हम पैंतीस लाख दस हज़ार का चेक देते हैं होंडा को, होंडा उसमें से पाँच लाख दस हज़ार हुकूमत को जमा करवाते हैं अपने टैक्सेस काट कूट के। लेकिन अगर लॉ मेकर सर आसिफ को कह दे कि भाईजान आप बायर हैं, आप इनको तीस लाख ही दें, पाँच लाख दस हज़ार हमारे खजाने में जमा करवा दें, तो फिर ज़िम्मेदारी किसके कंधों पे आ गई? बायर के कंधों पे। अब ये छोटी छोटी ऐसी चीज़ें हैं, पता नहीं extra tax, special power tax, इसको तो चार पाँच मिनट खत्म करके आगे मेन चीज़ की तरफ चलते हैं। Federal government may collect tax at extra rate or amount in addition to normal tax. अच्छा, ये स्पेशल नहीं है, ये है एक्स्ट्रा। ये अक्सर जो है वो एक्स्ट्रा टैक्स लगता है हार्मफुल गुड्स पे। हार्मफुल गुड्स के ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगता है, सिगरेट के ऊपर जैसे या और किसी चीज़ के ऊपर, <laughs> तो हार्मफुल गुड्स पे एक्स्ट्रा टैक्स लगता है। अच्छा, एक्स्ट्रा टैक्स में ना ये वाली पॉसिबिलिटीज हैं, सत्रह पे जमा चार परसेंट या सत्रह जमा दस परसेंट, वो तीन परसेंट कुछ और हमने पढ़ा हुआ है, उसको इग्नोर करें। सत्रह जमा सत्रह परसेंट, सत्रह जमा अठारह परसेंट, लॉ में करने का नहीं, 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 बहुत होगी। अगर आपने एक्स्ट्रा लगाना है ना, एक्स्ट्रा, ये जो मैं येलो से हाईलाइट कर रहा हूँ ना, ये एक्स्ट्रा है। एक्स्ट्रा मैक्सिमम कितना लग सकता है? सेवनटीन। सेवनटीन से ज्यादा एक्स्ट्रा नहीं लग सकता। या मैं बात करूं टोटल कितना मैक्सिमम हुकूमत मांग सकती है? चौंतीस। अब हुकूमत की मर्जी है कि इक्कीस परसेंट मांगे या सत्ताईस परसेंट मांगे या चौंतीस परसेंट मांगे, लेकिन इससे ज्यादा टैक्स नहीं मांग सकती। तो ये जो मैंने येलो से हाईलाइट किए हैं ये एक्स्ट्रा टैक्स हैं। पढ़ें, Federal government may collect tax on extra rate or amount in addition to normal. तो लिख लें इन एडिशन टू नॉर्मल, ये नॉर्मल से एडिशन में होगा। नॉर्मल कितना है? सेवनटीन। इसमें ये एक्सेप्टेबल नहीं है, सत्रह जमा अठारह परसेंट। ये आगे अभी मैं पढ़ाता हूँ, ये लिखा हुआ है। Okay, Federal government may collect tax at such extra rate or amount in addition to normal tax. The tax charge here shall not be greater than 17% of value of goods. The tax charged here, here, याद रखिएगा here से मुराद है एक्स्ट्रा रेट वाला। Here का मतलब लिख लें एक्स्ट्रा रेट वाला। एक्स्ट्रा रेट मैक्सिमम कितने परसेंट हो सकता है? 17%. The federal government also specify the mode, manner and payment of tax. Mode तरीका बताएगा हुकूमत के ये टैक्स किस तरह लगना है। Okay, special powers of government to लगा टैक्स। अब इसमें कुछ भी नहीं आपको मिलेगा, आप ढूँढने की भी कोशिश करेंगे कुछ भी नहीं मिलेगा। The federal government or the main place of, main place of यानी 17% वाला लॉ ही खत्म कर दे। Main place of tax under subsection 1, subsection 1 में था 17% वाला, इस लॉ को ही खत्म कर दे। Levy and collect such tax as it may deem fit, जैसे मुनासिब समझे, on any goods. They will specify the mode, manner and time. Mode, manner किस तरह जमा कराना है, टाइम किस वक्त जमा करवाना है। मोड मैनर यही होता है ना हमारे लॉ में, तो 30 लाख वाली चीज 35 लाख 10 हज़ार की है तो 5 लाख 10 हज़ार आप होंडा को जमा करवा दें, यही मोड मैनर होता है। तो ये ना अजीब अजीब सी छोटी छोटी हेडिंग्स हैं, ये अब आपने याद करनी है। पिछले सफे पे थी कैपेसिटी टैक्स और थी tax on taxable sale supplied in third schedule, और इधर फिर क्या है स्पेशल रेट ऑफ टैक्स, उसके बाद liability to pay tax, extra tax. Special rate नहीं है आप, ये स्पेशल रेट है, ये स्पेशल पावर्स हैं, special powers of federal government.
अच्छा, अगले तीनों नाम तो आसान आसान से हैं, यानी ये पिछले से मिक्स नहीं हो सकते। Tax on sale to CNG station, tax on retailer, tax on steel products. In case of sale of natural gas to CNG stations, uh, the gas transmission company Sui Gas shall लगा tax at the rate of 17% of US. आगे काट दें, ये काट दें, बस वीओएस तक रखें। तो बता दें जी, in case of sale of natural gas to CNG stations, the Sui Gas shall charge sales tax at the rate of, तो सुई गैस सीएनजी वालों से 17% टैक्स लेगी। टैक्स ऑन रिटेलर्स, भाई ये टायर 1 जो रिटेलर्स है ना, ये होते हैं बड़े रिटेलर्स और अदर्स होते हैं छोटे रिटेलर्स। अब बड़े रिटेलर और छोटे रिटेलर कौन होते हैं, इस बात को जरा साइड पर रखें। टायर 1 एक लफ्ज है, टायर 1 होते हैं बड़े रिटेलर्स और बाकी होते हैं छोटे रिटेलर्स। सब्र करें जरा। टायर 1 कैटेगरी कौन से वाले? बड़े retailer shall pay tax in normal manner at the rate of 17%। Tax shall be charged through monthly bill, ये हल्का सी आपसे बात हुई थी। Tax shall be charged through monthly bill from retailers other than tier 1। तो ये अदर देन टायर 1 कौन से रिटेलर होंगे? छोटे। Other than tier 1 retailers the rate will be, अगर आपका बिजली का बिल 20,000 रुपए तक है महीने का, तो आप पे कितना टैक्स लगेगा? 5%। अगर आपका बिजली का बिल 20,000 से ज्यादा है तो कितना टैक्स लगेगा? 7.5%। अब टायर 1 रिटेलर कौन से होते हैं वो हमारे सिलेबस में नहीं है कि उसकी डेफिनेशन क्या है, बड़े रिटेलर कौन से होते हैं। अच्छा, and the electricity supplier, electricity supplier कौन है? वापडा। And the WAPDA shall deposit the amount collected directly in government treasury, और वापडा ये पैसे कलेक्ट करके गवर्नमेंट ट्रेजरी में जमा करा देंगे। अच्छा, अब भाई जो बड़े रिटेलर होंगे ना, बड़े रिटेलर वो तो 100 वाली चीज 117 की बेचा करेंगे, और लाख वाली चीज 1,17,000 की बेचा करेंगे, और 2 लाख वाली चीज 2,34,000 की बेचा करेंगे, बड़े रिटेलर। और जो छोटे रिटेलर होंगे ना, छोटे रिटेलर वो सेल्स पे 17% नहीं लगाया करेंगे। उनका बिजली का बिल आया 20,000 पे, तो 20,000 तक 5% है। फर्ज करें 20,000 ही आ गया, तो 20,000 का 5% कितना बना? 1000 रुपया। तो 20,000 का 5 हजार रुपया, तो वो 1000 रुपया सेल्स टैक्स जमा करा देंगे। फिर वो अपनी सेल्स पे सेल्स टैक्स नहीं लगाएंगे, बल्कि कस्टमर पे भी बर्डन ये लोग शिफ्ट नहीं करते। तो बस सादा सी बात, एक थ्योरी की हद तक बात याद रख लें, जो टायर 1 रिटेलर्स हैं वो 17% पे टैक्स देंगे, वो बड़े रिटेलर हैं, और जो छोटे रिटेलर हैं अगर उनका बिजली का बिल 20,000 तक है तो रेट, और 20,000 से ज्यादा है तो, और ये टैक्स कौन किसको जमा करवाएगा? ये टैक्स रिकवर करेंगे वापडा वाले और जमा करवाएंगे हुकूमत के खजाने में वापडा वाले। रिकवर किससे करेंगे? रिटेलर से। किस तरीके से? बिजली के बिल में डाल के। The tax on above, uh, the tax, the above tax on other than tier 1 retailers is other than normal tax of 17%. And अच्छा, ये जो कहते हैं ना, the tax on अब आप पढ़िएगा। The the above tax on छोटे रिटेलर्स, समझ आ गया? The above tax on is other than सत्रह परसेंट। कहते हैं ये सत्रह परसेंट से अलग है, सत्रह परसेंट नहीं है ये, ये कुछ और है TAX is other than सत्रह percent, is other than three percent and is other than extra tax. ये फर्दर भी नहीं है, ये एक्स्ट्रा भी नहीं है, ये नॉर्मल भी नहीं है, ये अदर देन ही कोई चीज है इनके लिए। और इसका रेट कितने परसेंट है? और ये फाइव परसेंट सेल्स पे नहीं होता, ये बिजली के बिल पे होता है। फाइव परसेंट बिजली का बिल जितना है उस पर लगता है। तो कहते हैं ये कोई अजीब सा टैक्स है, ना ये नॉर्मल है, ना ये फर्दर है, ना ये एक्स्ट्रा है, बल्कि ये अजीब से ही रेट है इसके पांच और साढ़े सात परसेंट। यानी मिनिमम क्या होता है? मिनिमम कम से कम इतना टैक्स तो दे दो, कम से कम इतना टैक्स तो दे दो। तो goods specified in thirteen schedule, पता नहीं कोई चीजें होंगी, कोई स्टील प्रोडक्ट्स होंगी specified in third schedule, thirteen schedule, goods specified in thirteen schedule, for goods specified in thirteen schedule the minimum production for a month shall be determined on the basis of a single or more inputs as used in production process. यार मुझे सिंगल और मोर को छोड़ें, सिंगल और मोर, सिंगल इनपुट और मोर इनपुट, मुझे इनपुट्स बताएं प्रोडक्शन में कौन से होते हैं। Inputs, labour, labour, labour input होता है, मटेरियल इनपुट होता है। तो लेबर और मटेरियल इनपुट होता है, आउटपुट फिनिश गुड्स होती हैं। यानी लेबर भी काम करती है, मटेरियल भी काम करता है, यानी कि ये कुर्सी बननी है तो इनपुट क्या होगा? इनपुट आउटपुट ये कि कुर्सी बन गई, इनपुट क्या है? लेबर ने काम किया और अच्छा। तो मिनिमम प्रोडक्शन किसी फैक्ट्री के निकालने का क्या तरीका है? हमें अगर इसकी इनपुट पता चल जाए कि इसके पास लेबर कितनी है और इसके पास मटेरियल कितना है, तो क्या हम बता सकते हैं इस इनपुट के साथ कितनी चीजें बन सकती हैं? तो क्लास की कैपेसिटी अगर पता चल जाए <coughs> कि क्लास में कितनी सीटें हैं, तो कॉलेज वालों को पता चल सकता है कि कितने बच्चे बैठाए जा सकते हैं। For goods specified in thirteen schedule the minimum production shall be determined. Minimum production कैसे पता चल सकती है? कम से कम हम कितने बच्चों को पढ़ा सकते हैं जितने क्लास, जितने क्लास में सीटें हैं। तो minimum production shall be determined on the basis of single or more input as used in. तो बता दें मिनिमम प्रोडक्शन निकालने का क्या तरीका है? इनपुट्स पता चल जाए, अगर इनपुट्स पता चल जाए तो पता चल जाएगा मिनिमम आउटपुट क्या आएगा। अच्छा, अब मिसाल के तौर पे यार एक फैक्ट्री कहती है कि मैं पचास कार्स बना सकती हूँ, पचास गाड़ियां, किया गाड़ी वाले आए, उन्होंने कहा हम पचास गाड़ियां बना सकते हैं minimum production. If minimum production पचास is greater than actual sale, फर्ज करें बेचारों ने सिर्फ तीस गाड़ियां बना के बेची, the minimum production shall be treated as quantity sold. और ये वही कैपेसिटी टैक्स टाइप चीज ही आ गई है, और क्या कैपेसिटी टैक्स टाइप चीज ही आ गई, लेकिन ये स्टील वालों के लिए बस खास है बात। If minimum production, minimum कितनी बना सकते थे, बढ़ जाए एक्चुअल प्रोडक्शन से, मिनिमम पचास थी, एक्चुअल प्रोडक्शन चारों की सिर्फ तीस हुई, लेबर ने काम नहीं किया, किसी और ने काम नहीं किया, then minimum production shall be assumed as quantity sold. Done. तो ये नोट कर लें साथ, चार जगह लिखा है मैंने, तीन जगह फिफ्टी लिखा है, एक जगह थर्टी।
चलें जी, अगला कॉन्सेप्ट बड़ा मजे का टेस्ट भाई यहाँ तक ही है पेज 446 तक, और चैप्टर पेज 446 तक जितना हमने पढ़ा है वो टेस्ट में, और रूल 4 और 5 चैप्टर 23 का सिलेबस अपलोडेड है। अच्छा भाई मुझे ये बताएं कि एक दुकानदार है, उसने गलती से 100 वाली चीज़ 118 में बेच दी। 100 वाली चीज़ गलती से किस पे बेच दी? ये एक रुपया कोई एक्स्ट्रा टैक्स नहीं है, बस उसने गलती से कोई चीज़ 100 वाली कितने में बेच दी? 118 में। अब उसने आवाज़ मारी ग्राहक को, ओ भाई अपने एक रुपए वापस लेता जा, या एक लाख रुपए जो मर्जी कर लें, रुपीज इन लाख समझ लें, रुपीज इन मिलियन कर लें तो एक मिलियन, एक सौ अठारह मिलियन है, ये एक मिलियन है, तो अपना एक रुपया वापस लेता जा। अब ग्राहक जो है वो हैवी बाइक पे था, उसको स्टार्ट करने के बाद अपनी आवाज़ नहीं आती, तो वो निकल गया। अब ग्राहक ढूंढना कहाँ कहाँ आसान काम तो नहीं है। जो बड़ी बड़ी दुकानें होती हैं उन पे जो ग्राहक आते हैं, कभी एक दफ़ा आए हो सकता है, कभी आई ना। एक तो होता है ना कॉलेज, उसमें तो कस्टमर डेली आता है। अब जो जनरल स्टोर है उस पर तो होता है गुजरते गुजरते रुके हो, चीज़ लेके निकल गए हो। अब अगर वो ग्राहक आपको नहीं मिल रहा, यानी आपके मोहल्ले का नहीं है और आपको नहीं मिल रहा, तो आप क्या करना पड़ेगा? आपको ये एक रुपया, हुकूमत कहती है बस हमें जमा करा दो, वो तो नहीं मिल रहा, परेशान ना हो, आपके इस एक रुपये का क्या करना है, ऐसे ही तुमने, आप कह रहे हैं नहीं मैंने तो एक्सेस ले लिया। भाई एक्सेस है, फर्दर नहीं है, एक्स्ट्रा नहीं है। ये लफ्ज़ जरा अलग अलग याद करने हैं घर में। फर्दर कल पढ़ा था थ्री परसेंट, एक्स्ट्रा आज पढ़ा है और एक्सेस भी आज पढ़े हैं। एक्सेस, ये एक्सेस ना गलती से होता है, क्योंकि ये ना मिस एप्रीहेंशन का लफ्ज़ करके यहाँ पर ऐसे एरो खींच लें। ये एक्सेस टैक्स हुकूमत ने नहीं लगाया हुआ, ये किन से गलती से रिकवर हो जाता है? दुकान वालों से, दुकानदारों से, दुकान वालों से ये टैक्स गलती से रिकवर हो जाता है। Person who has collected any tax under गलती से, मिस एप्रीहेंशन और अदरवाइज, जैसे मर्जी उससे हो गया, which was not payable as tax। बताइए एक रुपया is it payable as tax या which is in excess of actual payable? Actual payable कितने हैं? क्या ये इससे एक्सेस है? तो एक्चुअल पेएबल कितना बनता है? ये एक रुपया क्या है? एक्सेस। एंड the बोझ, इंसिडेंस होता है बोझ, एंड the बोझ has been passed on the, और बोझ बेचारे कंज्यूमर पे पास हो गया। ओ भाई आजा, मैं कहां निकल गया। एंड the बोझ has been passed on the consumer, बोझ कस्टमर पे पास हो गया। The shopkeeper, the shopkeeper shall pay the tax to the, देखिए कितना सॉफ्ट फिक्र है, the shopkeeper shall pay the tax to the federal government. आ जाओ भैया हमें जमा करा दो, कोई मसला नहीं, टेंशन नहीं लेनी। अच्छा हम आने वाले दिनों में पढ़ेंगे, अगर आप सत्रह रुपए हुकूमत को जमा ना करवाएँ तो हुकूमत आपके खिलाफ यहाँ तक एक्शन ले सकती है कि आपकी प्रॉपर्टी बेच सकती है, या हुकूमत अगर चाहे तो आपके बैंक अकाउंट सीज कर सकती है। अगर आप क्या हुकूमत को जमा ना करवाएँ, सत्रह। तो आने वाले दिनों में हम पढ़ेंगे सत्रह रुपए अगर आप हुकूमत को जमा ना करवाएँ तो इसको कहते हैं एरियर ऑफ़ TAX टैक्स के बकाया जात। तो अगर आप सत्रह हुकूमत को जमा ना करवाएँ तो हुकूमत आपकी प्रॉपर्टी सीज कर सकती है, बैंक अकाउंट अटैच कर सकती है। लेकिन अगर आप ये वाला एक जमा ना करवाएँ तो भी यही सजा मिलेगी कि आपकी प्रॉपर्टी सीज हो सकती है, आपके बैंक अकाउंट अटैच हो सकती है। जैसे मिसाल के तौर पे आ, इस पर टैक्स पर एतराज़ कर सकता है, आप फ़ीस देते हैं कॉलेज को, अब वो जो एंटर होने वाला बंदा है उसने कहा भाई आप फ़ीस भी दें और मुझे जो है वो सर ने कल आपको जुर्माना लगाया था टेस्ट छोड़ने का, वो जुर्माना भी दें। अब आप क्या कहेंगे, यार फ़ीस ले ले, जुर्माना छोड़, रिलैक्स कर, मुझे जाने दे भी क्लास तो लेने दे मुझे, ये पकड़ फ़ीस, समझ आ गई? तो जो ऊपर का एक है उसमें दुकानदार अक्सर क्या कहते थे हुकूमत को, भाई सत्रह पकड़ो एक छोड़ो, हमें कस्टमर मिल जाएगा। लेकिन हुकूमत कहती है नहीं, ये सत्रह भी आपने हमें देना है और ये एक भी आपने हमें देना है, और वो सारे तरीके जो सत्रह को रिकवर करने के हम आपसे लगा सकते हैं वही सारे तरीके रिकवरी के। रिकवरी का लफ्ज जब भी लॉ में आ जाए ना तो वो जहन में रखिएगा, आप क्लास में एंटर होने लगे तो बंदा खड़ा हुआ है आपसे फीस रिकवर करने के लिए, तो रिकवरी यही होती है, लॉ मेकर आपसे पैसे रिकवर करना चाह रहा होता है। Amount payable to the federal government here, here पता है कितनी अमाउंट है? हेयर एक रुपया है सिर्फ। The amount payable to federal government here shall be considered as बकाया जात ऑफ टैक्स। इसे कोई एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं समझी जाएगी। शैल बी कंसिडर्ड एज बोल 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 बकाया जात ऑफ टैक्स पढ़, and shall be recoverable accordingly. Recover कौन करेगा? गवर्नमेंट। किससे? शॉपकीपर से। Shall be recoverable accordingly. Accordingly का क्या मतलब है? जिस तरह आपसे हम सत्रह लेने आएँगे उसी तरह आपसे एक भी लेने आएँगे और जान ले लेंगे आपकी। Refund claim of one will not be admissible. ये आपको रिफंड नहीं करेंगे हम, ये ना कहना एक रुपये आके मुझे वापस कर दो, रिफंड कर दो, ये है वो है, कहते हैं एक रुपये आपको वापस नहीं करेंगे। अच्छा, अब इसमें एक बड़ा आ, मसला होता है कि कस्टमर मिल सकता है या नहीं मिल सकता, तो उसके लिए लॉ मेकर ने एक लाइन डाली है कि कस्टमर मिल सकता है या नहीं मिल सकता। साबित करने का बोझ, बर्डन ऑफ प्रूफ, साबित करने का बोझ, दैट बोझ of tax has or has not been passed to consumer shall be on the shopkeeper, shall be on the seller. ये साबित करने का बोझ कि कस्टमर मिल सकता है या नहीं मिल सकता, ये बोझ किसके कंधों पे होगा? सेलर के कंधों पे होगा। आगे लिख लें, वरना हुकूमत तो यही कहेगी कि वो बंदा नहीं मिल सकता, वरना हुकूमत तो हमेशा यही कहेगी वो बंदा नहीं मिल सकता।
ये लाइन दोबारा पढ़ लें। बर्डन ऑफ प्रूफ, साबित करने का बोझ, कि इंसिडेंस, इंसिडेंस का मतलब ही बोझ है, कि बोझ ऑफ टैक्स हैज और has not been passed to the consumer. ये भी साबित करना कि टैक्स का बोझ कस्टमर पे डल गया या नहीं डला, it shall be जिम्मेदारी ऑफ सेलर। सेलर बताएगा कि बंदा मिल सकता है या नहीं मिल सकता। हुकूमत हमेशा क्या एज्यूम करेगी कि बंदा नहीं मिल सकता, तो आप हमें ही एक रुपया जमा करवा दो। अब जरा पहली दो तीन लाइनें दोबारा पढ़ लें। अ पर्सन, पर्सन से मुराद है सेलर, पहली लाइन दोबारा पढ़ें। A seller who has collected any tax under misapprehension, एक सेलर जिसने गलती से टैक्स ले लिया है, that was not payable as tax और that is in excess of actually payable, and the बोझ has been passed on the consumer, the seller shall pay the tax to the federal government, and amount payable to federal government here shall be considered as a बकाया जात of tax and shall be recoverable accordingly. Recoverable accordingly का मतलब है उसी तरीके से ये एक रुपये आपसे लिया जाएगा जिस तरह सत्रह रुपये आपसे लिए जाएंगे, और ये एक रुपये आपको वापस नहीं किया जाएगा। अच्छा जी, आगे आए जीरो रेटिंग। फिर आज हम न्यूमेरिकल शुरू करते हैं आखिरी थोड़े मिनट में, पंद्रह बीस मिनट में। जीरो रेटिंग। अच्छा जी, जीरो रेटिंग क्या होती है मोहतरम? आ, हमने पढ़ा था exports is a zero rate sale, लेकिन ये सेक्शन कहते हैं तीन चार चीजें जीरो रेट हैं। The following goods shall be charged to tax at the rate of zero percent. Number one, goods exported, जो पाकिस्तान से बाहर एक्सपोर्ट कर दिया आपने, और goods specified in fifth schedule. तो ये दो बातें ना अलग अलग याद करनी है, थर्ड शेड्यूल नहीं, फिफ्थ शेड्यूल। तो फिफ्थ शेड्यूल भी कोई है, वैसे मैंने डाला भी हुआ है किताब में, लेकिन देखने की जरूरत नहीं है। गुड्स एक्सपोर्टेड और goods specified in fifth schedule, इनको कौन सी सेल कहेंगे? जीरो रेट सेल। सौ वाली चीज कितने की बेचेंगे? सौ की। अच्छा, इसका क्या मतलब है? जहाज देखा कभी? जहाज कहाँ जा रहा है? और बता दें, बाहर जा रहा है, पाकिस्तान से बाहर जा रहा है। अगर एक जहाज बाहर के मुल्क जा रहा हो, लाहौर से कराची ना जा रहा हो, लाहौर से लंदन जा रहा हो, अगर एक जहाज बाहर के मुल्क जा रहा हो तो उस जहाज को कोई ना कोई बंदा खाना सप्लाई कर सकता है? नहीं, नहीं कर सकता। जहाज ने तो खाना नहीं खाना होता, अंदर सवारियों ने खाना खाना होता है ना, तो उसे कोई ना कोई बंदा खाना सप्लाई कर सकता है जहाज वालों को? बताएं। अच्छा, कोई ना कोई बंदा पेट्रोल सप्लाई कर सकता है उन जहाज वालों को? कोई ना कोई बंदा टिश्यू पेपर सप्लाई कर सकता है उन जहाज वालों को? इन तीनों चीजों में कॉमन बात क्या है? नहीं, आउटसाइड कंट्री वाली कॉमन बात नहीं है। ये तीनों चीजें रास्ते में इस्तेमाल हो जानी है। टिश्यू पेपर भी रास्ते में इस्तेमाल होकर खत्म हो जानी है, खाना भी रास्ते में इस्तेमाल हो जाना है, पेट्रोल भी रास्ते में इस्तेमाल हो जाना है। इन तीनों चीजों में ये कॉमन बात है। मैंने आपको ये नहीं कहा कोई जहाज को कुर्सियां सप्लाई कर रहा है, कुर्सियां रास्ते में खत्म नहीं हो जानी, कुर्सियां जहाज का पार्ट बननी है आठ दस साल। तो वो चीजें जो रास्ते में, जैसे आपके बैग के अंदर आप जो है सेब डाल के लाए, अब ये खत्म हो जाना है, कैलकुलेटर डाल के लाए, ये नहीं खत्म होना। तो ये मैं आपसे पूछना चाह रहा था। तो ये जो टिश्यू पेपर है या पेट्रोल है या खाना है, ये रास्ते में क्या हो जाने? कंज्यूम हो जाने। ये बात मैं आपसे पूछना चाह रहा था। तो अगर कोई कंज्यूमेबल सप्लाई करे जहाज़ वालों को तो उसकी सेल ज़ीरो रेट है। ये नहीं कि कोई कुर्सियाँ पीआईए को बेचे तो सौ वाली कुर्सी एक सौ सत्रह की नहीं बेचेगा, सौ वाली कुर्सी एक सौ, लेकिन अगर पीआईए को खाना दें तो सौ वाला सौ का, टिश्यू दें तो सौ का सौ वाला, सौ वाला सौ का, और आगे पेट्रोल दें तो सौ वाला सौ का। रास्ते में पेट्रोल खत्म हो जाता है ना, बिल्कुल खत्म नहीं होता। अच्छा, सप्लाई, सप्लाई ऑफ स्टोर्स और प्रोविजंस, ये स्टोर्स और प्रोविजंस लिख लें, खाना, पेट्रोल, टिश्यू, टिश्यू मिशू, मिशू भी लिख लें, खाना, पेट्रोल, टिश्यू लिख लें, आप भी लिख लें अपनी किताब पे, सारे लिख लें, आगे फिर न्यूमेरिकल्स आएंगे, फिर आप परेशान होंगे। खाना, पेट्रोल, टिश्यू लिख लें, लिख लें, देखें किसने नहीं लिखा आपकी रो में। खाना, पेट्रोल, टिश्यू फॉर कंजम्पशन, ये रास्ते में क्या हो जाना है? अब बोर्ड क्या होता है? बोर्डिंग पास बन गए और सवारियां जाने के लिए तैयार हैं। ये थोड़ा सा मुश्किल सा लफ्ज़ है, ये जो मैं स्काई ब्लू कर रहा हूँ, बच्चों को थोड़ा सा अंग्रेजी याद नहीं होती क्योंकि आगे पीछे से लिंक नहीं बनता इस बात का, तो इस, इसको ऐसे बीच में ना फोल्डिंग शीट की तरह डाल दीजिएगा, बोर्ड आ, बाकी फिक्रा पढ़े समझ आ रहा होगा। Supply of stores and provisions for consumption on a conveyance proceeding to a destination outside Pakistan. On अगर इसकी जगह समझने के लिए लिख सकते हैं तो आप लिख लें। तो सप्लाई ऑफ खाना on a conveyance proceeding to a destination outside Pakistan, लेकिन एक मुश्किल से बीच में अबोर्ड आ। और in the end such other goods as the federal government may specify by notification in official official gazette में हुकूमत बता देगी कौन कौन सी चीजें जीरो रेट है। ये कब बताना पड़ता है? Whenever circumstances exist to make immediate action, जब इमीडिएट एक्शन लेना पड़े for purpose of security, for purpose of natural disaster, for purpose of national food security. खाने का कहत पड़ गया, सैलाब जलजला आ गया, तो हुकूमत सारे सब लोगों को कह देती है अब जहाज़ नहीं जा रहे पाकिस्तान में, अब पाकिस्तान के अंदर ही लोग हैं जो कहत से मर रहे हैं या कुछ मसला हो रहा है, तो अब हुकूमत कह देती है सारे दुकानदार आप सौ वाली चीज़ें कितने की बेचें, सौ की बेचें, फिर एक सौ सत्रह की ना बेचें। तो चार पांच सिनेरियो याद कर लें कब कब ऐसा होगा। नेशनल सिक्योरिटी, जंग लग गई, natural disaster, national food security, कहत लग गया, और कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन होगी, या फिर implementation of bilateral and multilateral agreement. Bilateral दो मुल्कों ने मदद की पाकिस्तान की, और मल्टीलैटरल दो से ज़्यादा मुल्कों ने मदद की। तो बायलैटरल मल्टीलैटरल एग्रीमेंट्स के तहत जो है वो आपको मदद मिली बाहर के मुल्क से। तो आप सौ वाली चीज़ें दुकानदार कितने की बेचेंगे? सौ की। मोहतरम तीन चीज़ें ऐसी हैं जो एक्सपोर्ट हो रही हैं लेकिन वो ज़ीरो रेट नहीं है। तीन चीज़ें ऐसी हैं जो एक्सपोर्ट हो रही हैं और वो ज़ीरो रेट नहीं है, इसको ज़बानी याद कर लें। जो एक्सपोर्ट किए हैं री इंपोर्ट की नीयत से, जो एक्सपोर्ट किए हैं यानी एक्सपोर्ट किए और काम इसको वापस भी मंगवा लेंगे थोड़े अर्से बाद, तो ये फिर एक्सपोर्ट सेल नहीं है। नंबर टू, किसी ऐसी कंट्री को बेची है जिसको हुकूमत ने कहा है कि अगर आप बेचोगे तो सत्रह परसेंट लगाना पड़ेगा। किसी ऐसी कंट्री को बेची है जिसको हुकूमत ने कहा है अगर आप बेचोगे तो सत्रह परसेंट लगाना पड़ेगा। या ऐसी एक्सपोर्ट्स जो एक्सपोर्ट्स के डॉक्यूमेंट्स बने और सोचा चीज़ें एक्सपोर्ट करें, लेकिन बाद में सोचा एक्सपोर्ट क्या करनी, आपने सी पोर्ट से वापस मंगवा के लोकल सेल कर दी। अब इसको सत्रह का बेचेंगे या इसको सौ का सौ वाला ही बेचेंगे? एक सौ सत्रह। तो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो दिखने में क्या है, एक्सपोर्ट, लेकिन फिर भी जीरो रेट।
However, following goods shall not be charged to tax at the rate of 0%. Exports that are intended to be re-imported into Pakistan. Goods that have been entered for export, जिनको एक्सपोर्ट करना था but are not exported, लेकिन फिर बाद में एक्सपोर्ट नहीं। Goods that have been exported to a country specified by federal government. The federal government may restrict input credit for a person making a zero rate sale. वैसे मैंने आपको बताया था जीरो रेट सेल वाले का न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व होता है। मुरलीधरन को गाड़ी बेची, याद है, आउटपुट जीरो, लेकिन उसकी गाड़ी के लिए जो जनरल टायर से टायर खरीदे होंगे उन पे तो टैक्स पे किया होगा ना। इसको रिफंड कितना मिल रहा है? पंद्रह। लेकिन हुकूमत रिस्ट्रिक्ट करके कह दे, हुकूमत रिस्ट्रिक्ट करके कह दे कि नहीं तुम्हें पंद्रह नहीं हम तेरह देंगे, कर लो जो करना है। तो ये एक लाइन हल्की सी लिखी हुई है, न्यूमेरिकल की हद तक नहीं है, थ्योरी की हद तक बात। क्या है पढ़ें। The federal government may restrict input credit. Input credit क्यों होता है? टैक्स रेट माफ हो रहा होता है ना। Input, the federal government may restrict input for a person making a zero rate sale, ये नोट करें। तो उसूली तौर पे से, और, और आपको पता है ये फिगर मैंने कहा था न्यूमेरिकल के बिल्कुल एंड पे यहाँ पे जाके लिखनी होती है आपने फिफ्टीन वाली, इसका न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं करना होता, ये बस रिफंड लेनी होती है हुकूमत से। नोट कर लिया जीरो ओके। अच्छा भाई, अब इंपोर्ट को जीरो रेट करें। इंपोर्ट पहले एक्सपोर्ट को जीरो रेट करा था, अब इंपोर्ट को जीरो रेट करा है। <coughs> इंपोर्ट ये होती है, इंजन इंपोर्ट किया तो हो सकता है होंडा एटलस कार को हुकूमत कुछ अरसा कह दे तुम इंजन इंपोर्ट करो और इस पर टैक्स ना दो, लेकिन ये अगेन जनरल रूल नहीं है। जनरल रूल यही है कि इंपोर्ट्स पे टैक्स लगता है, इंपोर्ट्स पे टैक्स, लेकिन एक्सपोर्ट के लिए जनरल रूल है जीरो परसेंट होती है, लेकिन इंपोर्ट आमतौर पर जीरो परसेंट नहीं होती जब तक कि सवाल क्या ना दे। तो ये एक तरह की एक्सेप्शन ही है, ये रेयर सर्कमस्टांस में होगा ऐसा, ये जनरल रूल नहीं है। कहीं क्लास के बाद ये ना कह दीजिएगा इंपोर्ट भी जीरो रेट है, एक्सपोर्ट भी जीरो रेट है, लेकिन क्लास के बाद ये जरूर कहिएगा एक्सपोर्ट जीरो रेट है। एक्सपोर्ट क्या है? हाँ, इंपोर्ट कभी रेयर सर्कमस्टांस में हुकूमत जीरो रेट कर दे तो उसकी मर्जी। Under section 60 of the कानून, the federal government is empowered to prescribe any taxable goods which can be imported without payment of whole और या तो सारा टैक्स माफ कर देगी या थोड़ा सा टैक्स माफ कर देगी। अच्छा जी, अब आप तो बस ये मैं ये हमें समझाने वाले रूल फाइव ये इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। तो ये रूल सिक्स छोटा सा पढ़ के शुरू करें। रूल सिक्स आपको आता है सारा, मुझे बता दें आपने किस किस मौके पे हुकूमत को टैक्स जमा करवाना होता है, किसी को याद हो? इंपोर्ट के मौके पे, लोकल परचेज टायर करते हुए हमने हुकूमत को जमा नहीं करवाना, हमने तो सिर्फ किसको जमा करवाना है? जनरल टायर को। वो जनरल टायर फिर आगे जमा करवाए, और सेल करते हुए हमने सर आसिफ से रिकवर करना है, और रिकवर करके कोई पुराना टैक्स अगर पे किया हो वो माइनस करके बाकी हुकूमत को जमा करवा देना है, ऐसे ही है ना? अच्छा, तो time of payment of tax on imported goods, ये इंजन की बात होगी, और time of payment of tax on taxable sale of car.
तो ये सेल वाला टैक्स हो गया और ये इंपोर्ट वाला टैक्स हो गया। समझ आ गई? टाइम टाइम बता दीजिए क्या है यार। जब इंपोर्ट करें, बस जब इंपोर्ट करें उस वक्त कस्टम ड्यूटी जमा करवाएंगे, साथ ही ये वाला टैक्स भी जमा करवा दें। इसको इधर ही याद कर लें। The tax on goods imported into Pakistan shall be paid at the same time at which the custom duty is payable and the provisions of collection of tax in custom act shall also apply here. क्या मतलब provisions of tax collection shall also apply here? जो भी टैक्स कलेक्ट करने का तरीका वहां है वही यहां लगेगा। जिस तरह कस्टम ड्यूटी लेते हैं उसी तरह, अब मिसाल के तौर पर टीचर कहते हैं जिस तरह आपसे फीस ली जाएगी उसी तरह जुर्माना लिया जाएगा, तो इसकी इंग्लिश यही बन जाएगी, the provision of collection of tax in custom act shall also apply here. अच्छा, ये तो वो टैक्स हो गया जो हमने इंजन पे दिया, वो इंपोर्ट स्टेज पे दे देना है। अब सरासे को जब गाड़ी बेची तो तीस लाख वाली गाड़ी कितने की बेची? पैंतीस लाख दस हजार की। हो सकता है ये पैसे चार जनवरी को आए हो, फिर इतना छह जनवरी को एक और गाड़ी बेची, फिर अट्ठाईस जनवरी को एक और गाड़ी बेची, तो जनवरी में जितनी गाड़ियां बिकी ना उनका टैक्स आपने पंद्रह फरवरी को हुकूमत को जमा करवाना है। तो ये जो गाड़ियां बेच बेच के टैक्स आता जा रहा है ना होंडा के खजाने में, ये हुकूमत ने साथ साथ जमा नहीं कराना रोजाना की बुनियाद पे, ये महीना खत्म होने के बाद पंद्रह दिन वेट करना है। सलासे को गाड़ी बेची होगी, सर उमैर को बेची होगी, इमरान खान को गाड़ी बेची होगी, इंजमाम को गाड़ी बेची होगी, सकलैन को गाड़ी बेची होगी, सबको गाड़ियां बेच के जो पैसे आए होंडा के खजाने में वो इकतीस जनवरी तक दराज में जमा करता रहे। इकतीस जनवरी की रात जब पैसा इकट्ठा कर ले, सारा इकट्ठा करके पंद्रह फरवरी तक जब मर्जी जाके हुकूमत के खजाने में जमा कराए। ये कौन सा टैक्स जमा होने लगा हुकूमत के खजाने में? सेल वाला, परचेज वाला? सेल वाला। परचेज के मौके पर तो हम जाते ही नहीं हुकूमत के पास। The tax on taxable sale of car, the tax on taxable sale of car shall be paid by the registered person, but shall be paid by Honda at the time of filing the return, 15th of next month, 15th of next month. ये आपने अगले महीने के पंद्रह को जाके जमा करा देना होता है। ये तो आप, आपको पता है नीचे एक लाइन डली होती है, तो बोर्ड में direct the tax on certain sale shall be paid in any other way. अच्छा, ये तो टाइम हो गया हजरात, ये देखिएगा जरा स्काई ब्लू, टाइम टाइम। अब क्या आने लगा है? मोड एंड मैनर। तो किस तरीके से जमा करवाना है आपने टैक्स, ये देख लें। टैक्स ऑन गुड्स इंपोर्टेड का क्या मतलब है? Engine imported. Tax on engine imported shall be paid in the same manner as if it is a, जिस तरह का ये कस्टम ड्यूटी है। एज इफ का क्या मतलब होता है? Just like, just like it is a custom duty. And the tax due, due क्या मतलब होता है? Payable. And the tax payable on sale shall be paid in any of the following modes. या तो आप बैंक में जमा करवा दें, डेजिग्नेटेड बाय बोर्ड, आमतौर पे नेशनल बैंक होता है ये, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, या तो आप बैंक में जमा करवा दें, नहीं तो फिर कोई और तरीका अगर बोर्ड बना दे, वो और तरीका ऑनलाइन पेमेंट्स है आजकल। तो ये ऑनलाइन पेमेंट्स और एनबीपी पेपर में नहीं लिख के आना, पेपर में इसी की लैंग्वेज लिख के आनी है। तो या आप नेशनल बैंक में जमा करा दें या ऑनलाइन से जमा करवा दें, इट्स अप टू यू। चलें इसी, इसी चैप्टर के एंड पे आ जाएं। एक अजहर वाला न्यूमेरिकल है, हाँ ठीक है, इसका सोल्यूशन नहीं होगा है और गुड, पता नहीं सोल्यूशन सही है या नहीं, बहरहाल अभी तो वो करते हैं ना हम अपना।
अच्छा जी, आ जाए भाई, पेज 463 बता दें इसमें से कौन सी सौ रुपये वाली है, कौन सी एक सौ सत्रह वाली सेल है, जल्दी से पढ़ लें सारी एक दफ़ा। डन, पढ़ लिया? चलें भाई, टैक्सेबल सेल है रजिस्टर्ड पर्सन को, तो ये सौ वाली चीज़ सत्रह की बेचेंगे। जैसे फ़र्ज कर लें अजहर वायर्स बेच रहा है, अजहर वायर्स बेच रहा है, तो अजहर ने वायर बेची डॉलेंस को, <coughs> मिसालें कर ली जाते हैं मिसालें। तो टैक्सेबल सेल किसको की? रजिस्टर्ड पर्सन को। अजहर खुद भी रजिस्टर्ड है, अजहर वायर्स बेच रहे हैं और अजहर ने डॉलेंस को वायर्स बेची, तो सेल टू रजिस्टर्ड पर्सन कितने पे होंगी? सत्रह परसेंट या कोई सजा देनी है? कोई सजा नहीं देनी। सेल टू बुरे बच्चे अनरजिस्टर्ड, अनरजिस्टर्ड के बारे में आप हमेशा अज्यूम करेंगे they are liable to be registered but not registered. लिख लें, अनरजिस्टर्ड से मुराद हुआ करेगा liable to be registered but not registered. ये वो बुरे बच्चे हैं who are liable to be registered but, आप बता दें वायर सेलर की दुकान पे कोई ऐसा बंदा आया जो लाइबल टू बी रजिस्टर्ड है लेकिन अभी तक रजिस्टर, तो बताएं इसको सेल आप कितने की करेंगे? सौ वाली एक सौ बीस की, सौ जमा सत्रह जमा, इस तीन का नाम एक्स्ट्रा टैक्स नहीं है, एक्सेस नहीं है, इस तीन का फर्दर है, फर्दर है। आ, ये तीनों ना टैक्स जरा याद करें क्या थे, फर्दर होते जो बुरे बच्चे से लेने, और इसका रेट फिक्स है थ्री परसेंट। एक्सेस आज हमने पढ़ा था जो मिस एप्रीहेंशन में ले लिया जाए, वो एक्सेस है, वो लॉ ने नहीं वो टैक्स लगाया हुआ, वो दुकानदार से मिस एप्रीहेंशन हो जाती है, वो क्या था एक्सेस। और एक्स्ट्रा हार्मफुल गुड्स के ऊपर बारह परसेंट, तेरह परसेंट, चौदह परसेंट, मैक्सिमम सत्रह परसेंट तक जा सकता है, यानी तीस परसेंट टैक्स वहां लग सकता है। समझ आ गया फर्क, एक्सेस, एक्स्ट्रा और further. Ice cream an item of third schedule, पंद्रह लाख का बेचा है लेकिन सॉरी पंद्रह लाख उसकी रिटेल प्राइस है, बेची आइसक्रीम बारह लाख की है, तो बारह लाख के आगे लिख सकते हैं डिस्काउंटेड प्राइस। भाई दुकानदार ने पंद्रह लाख वाली आइसक्रीम बारह लाख की बेच दी, और यार हमारी बला से आपको पता है जो चीज़ थर्ड शेड्यूल वाली है उसके डब्बे के ऊपर प्राइस लिखी हुई है, जब उसके डब्बे के ऊपर प्राइस लिखी हुई है तो फिर क्या दुकानदार को ये पावर अवेलेबल है कि ऐसी सूरत के अंदर उस पर डिस्काउंट दे सके? तो ये पावर अवेलेबल नहीं है दुकानदार को, इसलिए इस बात को फारिग करें। कल भी आपको बता दिया था, आज भी आपको बता रहा हूँ, बताता रहूंगा जब तक आप हिम्मत करके आते रहेंगे कि जो थर्ड शेड्यूल वाली चीज़ें हैं ना उन पर डिस्काउंट वगैरह माइनस नहीं हो सकता। पेज 444 पे नहीं, पेज 445 पे हमने पढ़ा था। For sales and import specified in tax shall be charged at the 17% of not discounted price, not wholesale price.
Not retail price बंदा ला ले जुत्ती ते पा ले जुत्ती। हद होगी यार। डिस्काउंटेड प्राइस या होलसेल प्राइस पे नहीं लगेगा, बल्कि किस पे लगेगा? ये ये खसूसियत सिर्फ़ किन चीज़ों के लिए खास है? क्योंकि ये रिटेल प्राइस लिजिबली प्रोमिनेंटली और इनडेलिबली बड़ी बड़ी करके जो है वो चीज़ के ऊपर लिखी होती है तो इसलिए इन पे टैक्स किस पे लगा करेगा? रिटेल और ये जो थर्ड शेड्यूल की बीस चीज़ें हैं टिश्यू पेपर शू क्रीम वगैरह, इन पे मैंने कहा था डिस्काउंट माइनस नहीं हो सकता। डन तो इसलिए पंद्रह लाख पे लगेगा टैक्स और पंद्रह लाख पे लगेगा सौ जमा सत्रह। ये जितने टिश्यू पेपर के डब्बे शब्बे आइसक्रीम है, इन पे देख लें सत्रह परसेंट ही टैक्स लगा होता है। लाइफ सेविंग ड्रग्स तो हमारे सिलेबस में नहीं है लाइफ सेविंग ड्रग्स इसलिए उसने खुद बता दिया ये चीज़ें हम हुकूमत ने क्या की हुई हैं? एग्जाम की हुई है तो इन पे टैक्स नहीं लगेगा। एक्सपोर्ट्स लाख वाली गाड़ी मुरलीधरन को कितने की बेचेंगे? लाख की। तीस लाख वाली गाड़ी मुरलीधरन को कितने की बेचेंगे? तीस लाख की। सेल्स टू एम्प्लॉइज नहीं नहीं एग्जाम क्यों यार? लॉ मेकर कोई कोई रहम नहीं है लॉ मेकर के दिल में, किसी के बारे में भी। मोहतरम, जो चीज़ एग्जाम्प्ट है, वो एग्जाम्प्ट है। ये अपनी तरफ़ से एग्जाम नहीं बनाना। मुझे बताएँ एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को एसी बेच दे। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को मैं तुझे एसी बेच रहा हूँ। लॉ मेकर क्या कहेगा? चलो यार, छोड़ो टैक्स माफ़ है। वो भाई, कहाँ का टैक्स माफ़ है? माफ़ होता तो मैं आपको पहले बताता। जान ले लें एम्प्लॉय की। एम्प्लॉय जान दे, देने को तैयार हूँ भाई। और बला से हमारी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशन बाढ़ में सेल्स टू डिप्लोमेटिक मिशन यार ये वो ये ये बहुत पुरानी एक चीज़ है, ये ज़ीरो रेट सेल होती है। आ, ये अब आपके सिलेबस में ऐसे नहीं है बहुत को पुराना सवाल आया हुआ है ये ज़ीरो रेट होती है। और goods taken to private use हाँ ये आपको याद होगा goods taken to private use एक याद है काफ़ी काफ़ी हमने लंबा सी बात की थी सप्लाई बड़ा सा सप्लाई था। ये देखें सब किस्म का सप्लाई। सप्लाई की डेफिनेशन याद है पढ़ी थी? पेज नंबर 438 तो सप्लाई में हमने पढ़ा था कि प्राइवेट यूज़ चीज़ों का सप्लाई की डेफिनेशन में आता है। तो अगर सप्लाई की डेफिनेशन में प्राइवेट यूज़ आता है चीज़ों का तो क्या सत्रह परसेंट लगेगा? जी, अगर घर ले ना लेके जाता तो बेचता बाज़ार में, जब बेचता तो सौ वाली चीज़ एक सौ सत्रह की बेचता तो। ओके तो ये भी सौ जमा सत्रह, डन। अब यार एक हम वर्किंग किया करेंगे, working number three, working number three. Working one क्या थी? इनपुट टैक्स। वर्किंग टू क्या थी? अपोर्शनमेंट ऑफ़ इनपुट। ये जरा इस, इस सवाल को करेंगे एक दफ़ा जरा कल की क्लास से पहले। पेज 465 वाला सवाल जरा देखें। पेज 465 वाला सवाल, गंद मारा हुआ आपने वहाँ काफ़ी। नज़र आ रहा है? ये सवाल एक दफ़ा करके लाएँगे, हाथ खड़ा करेंगे, ये सवाल एक दफ़ा कराइएगा। करेंगे तो फिर ये वाला सवाल जो मैंने कल कराना है आप समझ आएगा। ये सवाल आज आज मैं करा तो नहीं रहा, सिर्फ़ पढ़ा रहा हूँ आपको। तो करेंगे इंशाल्लाह ये सवाल कल। मज़े मज़े से। अच्छा फ़िलहाल इसकी एक वर्किंग मुझे करवा दें, सिर्फ़ वर्किंग थ्री। वर्किंग थ्री।
टैक्सेबल सेल बोलें। Taxable sale to unregistered to unregistered यार अनरजिस्टर्ड की सेल मैं इसलिए अलग डाल रहा हूँ। अच्छा टैक्सेबल मांग रहा हूँ आपसे, जीरो मांग रहा हूँ, एग्जेम्प्ट मांग रहा हूँ। टैक्सेबल, टैक्सेबल मांग रहा हूँ, जीरो मांग रहा हूँ, एग्जेम्प्ट मांग रहा हूँ। और टैक्सेबल में भी आगे दो किस्म की हैं, कुछ को हमने और जीरो रेट कहाँ से होगी, वो, वो वाली टैक्सेबल जीरो नहीं मैं अभी कह रहा, जीरो रेट और एग्जेम्प्ट नहीं मांग रहा, टैक्सेबल सेल एट सत्रह परसेंट वाली मांग रहा हूँ। लेकिन आपको पता है कुछ सत्रह वाली होंगी और कुछ सत्रह जमा तीन वाली होंगी, वो मांग रहा हूँ आपसे। क्लियर? अच्छा सवाल आपका, टैक्सेबल सेल एट सत्रह परसेंट मुझे चाहिए और सत्रह वाली भी चाहिए, सत्रह जमा तीन वाली भी चाहिए। ये मैं अलग क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि इन पे फर्दर कितना लगना है, थ्री परसेंट। तो पहले ये वाली बता दें जरा, सेल कितनी है, दो सौ, दो सौ, ये आ गई। अच्छा आगे चलें, taxable sales to registered person. अच्छा इसकी आप हेडिंग दे दें आप रजिस्टर्ड। इसमें ना कुछ अदर सेल भी आ जाती हैं रजिस्टर्ड के अलावा, वो फिर मैं बताऊंगा कौन सी हैं, जैसे घर ले गए चीजें या एम्प्लॉइज को बेच दी। ठीक है जी। अच्छा अब आप मुझे बता दें कि two seven five zero taxable है एट सत्रह परसेंट, तो मैं कह सकता हूं कि ये टैक्सेबल सेल एट सत्रह परसेंट टू रजिस्टर्ड पर्सन कितनी,
Seven five.
Two seven five zero. आगे चलें, टैक्सेबल सेल टू अनरजिस्टर्ड दो सौ चली गई नीचे। आइसक्रीम पंद्रह लाख पे डालूं, बारह लाख पे डालूं, पंद्रह लाख पे डालूं ice cream, done. Export zero rate है, sorry life saving drug zero exempt है या टैक्सेबल है? एग्जेम्प्ट है। फिलहाल मैंने हेडिंग क्या दी हुई है, टैक्सेबल एट सत्रह परसेंट, तो मुझे एग्जेम्प्ट की जरूरत नहीं है। सबर, एक्सपोर्ट जीरो रेट है या टैक्सेबल एट सत्रह परसेंट, तो फिलहाल मैंने हेडिंग क्या दी हुई है, टैक्सेबल एट सत्रह परसेंट। इसके बाद सेल्स टू एम्प्लॉइज आ रही हैं कितनी, तीन लाख। सेल्स टू एम्प्लॉइज तीन लाख, टैक्सेबल एट सत्रह परसेंट हैं या जीरो या एग्जेम्प्ट हैं? टैक्सेबल एट सत्रह। अनरजिस्टर्ड में ना डालिएगा क्योंकि एम्प्लॉइज के लिए अपने आप को रजिस्टर कराना बाइंडिंग नहीं होता, एम्प्लॉइज अदर्स में डाल दें या सेल्स टू रजिस्टर्ड में डाल दें, जो मर्जी समझे। रजिस्टर्ड तो एम्प्लॉइज होते नहीं, वैसे अदर्स में डाल देते हैं हम। जी बोलें कितनी, थ्री हंड्रेड। अनरजिस्टर्ड तो नहीं है ना एम्प्लॉइज, क्योंकि एम्प्लॉइज के ऊपर रजिस्टर कराना बाइंडिंग ही नहीं है अपने आप। और डिप्लोमेटिक मिशन की सेल मैंने आपको खुद बताई है, ये जीरो रेट है, ये टैक्सेबल एट सत्रह नहीं है। Goods taken for private use is taxable at सत्रह परसेंट। अगर चीजें घर ना लेके जाते तो बाजार बिकती। फिफ्टी हो गया, ओके। बस अब ग्रैंड टोटल बता दें, सब टोटल की जरूरत नहीं है, इसका सब टोटल की जरूरत नहीं है, ग्रैंड टोटल बता दें। फोर्टी। इसमें हमने कौन कौन सी सेल नहीं उठाई, जीरो रेट और वो मैं आपको अभी बताता हूं कहां लेके जानी है, वो मैंने अभी नहीं उठाई, नोट कर लें। ये, ये एम्प्लॉय सर्विसेज नहीं दे रहा, आप एम्प्लॉय को गुड्स बेच रहे हो, एम्प्लॉय की सर्विसेज पे नहीं था।
यार एक मिनट, इसमें एक चीज़ और है, वो मैं डलवा दूँ आपको, कल कल जो डलवानी है आज ही डलवा दूँ। टोटल इसका ठहरे ज़रा, इसमें एक सेल रिटर्न भी है, पॉइंट नंबर सेवन। नहीं नहीं है, हाँ ठीक है, उड़ा दी हुई है शायद सेल रिटर्न, हाँ ठीक है उड़ा दी हुई है, चलें गुड हो गया, डन। ये नोट कर लिया। अब यार एक वर्किंग हम करेंगे, वर्किंग टू, एक वर्किंग कौन सी करेंगे कल, वर्किंग टू। वर्किंग टू की हेडिंग होगी apportionment of input tax. Done. ये जो वर्किंग करेंगे ना हम अपोर्शनमेंट ऑफ इनपुट टैक्स, वो जो सेल बाकी रह गई है ना वो यहाँ डालेंगे, वो जो सेल अभी बाकी छोड़ दी है ना हमने जिनको लिफ्ट नहीं कराई उनको हम यहाँ डालेंगे। अच्छा अब आप मुझे बता दें कि हमारी सेल कितने किस्म की है, टैक्सेबल, जीरो और एग्जेम्प्ट। डन। इसके बाद हम किसको अपोर्शन करेंगे, इनपुट। एक कॉलम आप इधर और छोड़िएगा, वो इंशाल्लाह कल बनाएंगे। फिलहाल इनपुट को भी मैं पोर्शन नहीं करा, मैं कुछ नहीं करा रहा आपको, मैं वो सेल का टोटल टैली कराने लगा हूं। तो आपने वर्किंग जो थ्री की है उससे सेल कितनी आई है, फोर्टी एट हंड्रेड या थाउजेंड हंड्रेड। और किस किस सेल को लिफ्ट नहीं कराई थी? अच्छा जी, ये लिफ्ट करा दिया दो सात पांच सिफर को ऑलरेडी, दो सौ को लिफ्ट करा दिया। अच्छा इसके बाद थर्ड शेड्यूल वाली चीजों को लिफ्ट करा दिया पंद्रह सौ पे डाल के। अच्छा चार हजार को लिफ्ट नहीं करवाई, दो हजार को लिफ्ट नहीं करवाई, तीन लाख को लिफ्ट करवा दी है, प्राइवेट यूज वालों को लिफ्ट करवा दी है। अब अनलिफ्टेड कौन कौन से बचे ये तीन, इसमें लाइफ सेविंग ड्रग्स किसमें डालनी है, एग्जेम्प्ट में कितनी है, चार हजार। तो लाइफ सेविंग ड्रग्स किसमें डाल दें, एग्जेम्प्ट में। डन, चार हजार। पीछे कौन सी बच गई, जीरो रेट देखें कौन कौन सी है, hundred plus zero, hundred plus zero. एक एक्सपोर्ट थी दो मिलियन की और एक दो लाख की सेल टू डिप्लोमेटिक मिशन। तो दो हजार और दो सौ को जमा करें। कल ना ये सारा मैंने व्हाइट बोर्ड पे भी नोट करना है, वर्किंग थ्री मैं नहीं करूंगा, लेकिन वर्किंग टू इंशाल्लाह व्हाइट बोर्ड पे नोट करूंगा, व्हाइट बोर्ड पे जरा अच्छा नजर आता है। तो बाईस सौ हो गया। मुझे ना असल में ये डर था कि आपको ऐसे दिल में अजीब सी बात रहनी थी, बाकी सेल कहाँ लेके जानी है, तो ये आप लोगों ने परेशान रहना था, इसलिए मैंने ये वर्किंग करवा दिया। असल ये वर्किंग तो कल करवाऊंगा मैं। टोटल सेल आप बोले ग्यारह हजार। अब समझ आ गया यार सेल कैसे जाया करनी है, कौन सी सेल को लिफ्ट पहले करानी है, टैक्सेबल एट सेवनटीन परसेंट, और इसके लिए कौन सी वर्किंग करनी है, वर्किंग नंबर थ्री, लेकिन उसमें सत्रह और तीन दोनों इकट्ठी डाल देनी है, इनका रिकॉर्ड बस अलग रख लेना है। और ये कर लेने के बाद कौन सी वर्किंग करनी है, apportionment of input, working two करें जी।
चलें इसको कल ही नोट कर लीजिएगा, समझ तो आ गई ना बात, बाकी सेल को यहाँ डाल देना है, छोड़ें कल व्हाइट बोर्ड पे कर लेंगे, नोट करनी कर लें, कर लें तो। अच्छा अब यार वो समाद वाला सवाल हमारी जान नहीं छोड़ा, इसको खत्म करें। समाद वाला सवाल ये फोर डबल एट, ये जान ही नहीं छोड़ा, इसमें कौन सी एडजस्टमेंट रह गई है? टू पढ़ें जी, और वीओएस निकालें, और जल्दी करें यार, टू पढ़ के वीओएस निकालें। सिक्स पॉइंट एट गलत है, और कोई बताए भाई, कैलकुलेटर के बगैर नहीं निकल सकेगी। Seven point three six, seven point three six दो लोगों ने कही है, बाकी भी जरा ट्राई करें। Supply of material to DML at discounted price of six point eight. अच्छा हमने पढ़ा था यार कल बिजनेस नॉर्म्स के मुताबिक डिस्काउंट होना चाहिए। Due to the particular relation, ओए अच्छा रिश्तेदारियां थी, दोनों की नानी एक थी। Due to particular relation DML has been allowed a special discount of as against normal discount of. मुझे बताएं ये प्राइस डिस्काउंटेड है, ये प्राइस आफ्टर कौन सा डिस्काउंट है? आफ्टर पंद्रह परसेंट डिस्काउंट, आफ्टर आठ परसेंट डिस्काउंट, आफ्टर पंद्रह परसेंट डिस्काउंट, आफ्टर आठ परसेंट डिस्काउंट, आफ्टर पंद्रह परसेंट डिस्काउंट। एक्सेलेंट। ये कौन से वाला डिस्काउंट है? आफ्टर पंद्रह परसेंट डिस्काउंट है। क्लियर? तो मुझे ये बताएं कि नॉर्मल हालात में आप डिस्काउंट कितना देते हैं? एट, यानी अगर सौ वाली चीज हो तो नाइन्टी टू की बेचते होंगे। ये स्पेशल हालात हैं या नॉर्मल है? स्पेशल हालात हैं। पर्टिकुलर रिलेशन है हमारा इसके साथ या नॉर्मल रिलेशन है? पर्टिकुलर रिलेशन है, हमारे साथ बैठ के सीए करता था, पर्टिकुलर रिलेशन है। और यार आजा जिगर, और यार किधर आया है, और यार हम तुझे पता है इकट्ठे जो है बाहर खड़े होकर मोटरसाइकिल गप्पे मारते थे सीएनजी पंप पे, तो यार चल तुझे सौ वाली चीज में कितने की लगाता हूँ? एटी फाइव की। तू क्या कर रहा है आजकल? अच्छा तो डन हो गया। ये तो मैंने किससे खेला है? परसेंटेजेस से। किससे खेला है? परसेंटेज से। तो अगर एक दुकानदार आम तौर पे सौ वाली चीज नाइन्टी टू की बेचता है तो खास तौर पे सौ वाली चीज इस कस्टमर को कितने की बेच बैठा? अब आप मुझे बता दें, अगर मैं रुपीस से खेलना चाहूं तो मेरे रुपीस हैं कितने? Six point eight. Six point eight, eighty five पे पड़ा है, मुझे नाइन्टी टू चाहिए। एक तरीका ये हो सकता है, अल्लाह करे इससे आपको समझ आ जाए, सोचें जरा, ये भी एक तरीका है। ये डिस्काउंटेड प्राइस है ना, क्या आप एग्री कर रहे हैं कि, अ, given amount divided by given amount percentage multiplied by required amount percentage, हमें कौन सा वाला चाहिए? नॉर्मल सेल वाली चाहिए प्राइस। तो एक ये तरीका है, जिसको ये तरीका पसंद आए उसके लिए ये तरीका। अ, ये क्या जो डिवाइड किससे किया था? एटी फाइव से। जवाब क्या आ गया? सेवन पॉइंट थ्री सिक्स। जिसको ये तरीका पसंद ना आए उसके लिए एक और तरीका, वो थोड़ा लंबा तरीका है लेकिन आसान शायद लगे। 6.8 कितने परसेंट पे है? अगर डिस्काउंट ना होता तो ये चीज कितने पे बिकती? 8 पे। अब आप 8 वाली चीज पे डिस्काउंट दें। जब आप 8 वाली चीज पे डिस्काउंट देंगे तो अगला काम आप क्या करेंगे, अब आपने क्या निकालनी है? डिस्काउंटेड प्राइस। नॉर्मल डिस्काउंट वाली या स्पेशल डिस्काउंट वाली? नॉर्मल डिस्काउंट वाली। 8 minus eight percent of eight, done done done. 8 minus eight percent of eight बोले तो 7 पॉइंट। कितने लोगों को दूसरा तरीका समझ आया है? कितनों को पहला समझ आया है? अच्छा, दूसरा मुश्किल हो गया उल्टा। दोनों ठीक है, इट्स अप टू यू, जो जिससे आप कंफर्टेबल हैं, कोई मसला नहीं। कर, करना पड़ेगा नोट या मैं हूँ किताबों में नोट करें आप, मेहरबानी। तो 6.8 वाली चीज 85% पे बेची है, बेचनी 92% पे चाहिए थी। एक ये तरीका। दूसरा ये तरीका कि 6.8 अगर डिस्काउंट ना होता तो कितने की बिकती? 8 की। अब 8 वाली चीज पे आपने कितना डिस्काउंट देना है, स्पेशल या नॉर्मल? 8 minus normal discount is equal to 7.36। VOS 7.36। किस फिगर पे 17% लगाएंगे न्यूमेरिकल में? अच्छा, मेरे सवालों के जवाब दीजिएगा। 6.8 पे क्यों नहीं 17% लगा सकते? क्योंकि इस पे स्पेशल डिस्काउंट माइनस हुआ हुआ है। 8 रुपए पे क्यों नहीं 17% लगा सकते? क्योंकि डिस्काउंट माइनस ही नहीं हुआ हुआ। डिस्काउंट माइनस करना है, जरूर करना है, लेकिन स्पेशल वाला नॉर्मल वाला। हम ये कौन सा डिस्काउंट माइनस किया है? नॉर्मल वाला। नॉर्मल वाला माइनस करके ये हमारी वीओएस आ गई। डन, ठीक है वो।